नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, अगर आपके घर में छोटी बिटिया है और आपको अभी तक लाडली लक्ष्मी योजना के तहत कोई लाभ नहीं मिल रहा है तो दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कि लाडली लक्ष्मी योजना के तहत आप किस प्रकार लाभ लोगे। इसके अलावा दोस्तों इसमें क्या-क्या आपको फायदा होगा, तो इसके लिए दोस्तों आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। साथ ही दोस्तों अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। दोस्तों कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको अभी तक इस योजना के तहत लाभ मिला है या नहीं मिला है। तो दोस्तों इस योजना के तहत बिटिया को मिलेंगे हर महीने एक लाख साठ हजार रुपए, यानी कि दोस्तों आपको अपने ही मोबाइल से आवेदन करना होगा। इसके अलावा दोस्तों मोदी सरकार ने कुछ नए नियम भी लागू किए गए हैं जो 2022 में शुरू होने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों आपकी बिटिया की उम्र 5 साल से 21 साल के बीच में है तो दोस्तों आप आज ही आवेदन कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको ये फॉर्म भरना होगा और यहाँ पर दोस्तों ये फॉर्म मैं अपने मोबाइल से भरकर आपको बताऊंगा कि आपको किस प्रकार से ये फॉर्म भरना होगा और किस प्रकार से आपको लाडली लक्ष्मी योजना के तहत यहाँ पर अपनी बिटिया का आवेदन करवाना है। इसके साथ ही दोस्तों अगर आप गरीब परिवार से हैं, यानी कि दोस्तों आपके घर में एक या एक से अधिक बिटिया है, तो दोस्तों तो भी आप लाडली लक्ष्मी योजना के तहत आवेदन कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों आप वीडियो को पूरा देखिए, मैं इस वीडियो में आपको यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से बताने वाला हूं कि किस प्रकार से आपको आवेदन करना है। और दोस्तों लाडली लक्ष्मी योजना के तहत अभी तक आपको कोई फायदा नहीं मिला है तो दोस्तों मोदी सरकार दे रही है सभी बेटियों के खाते में एक लाख साठ हजार रुपए की नगद धनराशि। जी हाँ दोस्तों, आपने एकदम सही सुना है। इस योजना के तहत केंद्र सरकार दे रही है सभी बेटियों के खाते में एक लाख साठ हजार रुपए की नगद धनराशि। तो दोस्तों आप घर बैठे ही यहाँ पर अपनी बिटिया के खाते में एक लाख साठ हजार रुपए तक अपने खाते में ले सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको आवेदन किस प्रकार करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए जिससे दोस्तों आप आसानी से आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों आवेदन करने के लिए आपको कहीं पर भी जाने की जरूरत नहीं है, आप अपने ही मोबाइल से और घर बैठे आप आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों ये योजना भारत के उनतीस राज्य और नौ केंद्र शासित प्रदेशों में लागू की जा चुकी है। तो दोस्तों यहाँ पर ही मोदी सरकार ने बताया है कि यहाँ पर जो इस, इस योजना का जो भारत के उनतीस राज्यों में और नौ केंद्र शासित प्रदेश में, जैसे कि दोस्तों पूरे भारत में लागू की जा चुकी है। आप भारत के कहीं पर भी रहने वाले हैं तो भी आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर यह भी बताया है कि इस योजना के तहत सभी बेटियों के खाते में यह धनराशि बेटी बचाओ, साथ ही दोस्तों बेटी पढ़ाओ आंदोलन को आगे बढ़ाना और भ्रूण हत्या पर रोक लगाना है। जी हाँ दोस्तों, केंद्र सरकार ने एक इस योजना के तहत सभी बेटियों के खाते में यह धनराशि बेटी पढ़ाओ और बेटी को बचाओ आंदोलन को आगे बढ़ाने का लक्ष्य रखा गया है। और इसके अलावा दोस्तों मोदी सरकार ने यानी कि दोस्तों केंद्र सरकार की इस योजना के तहत आवेदन करने की जो आयु सीमा है वो जन्म से 18 साल तक रखी गई है। तो दोस्तों आपकी बेटियां अभी तक छोटी है तो भी आप अभी आवेदन कर सकते हैं। 18 साल की आपकी बेटियां हो चुकी है तो भी दोस्तों यहाँ पर आप आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों इस योजना का मुख्य उद्देश्य है बेटियों का भविष्य संवारना और उनको सशक्त बनाना। तो दोस्तों इस योजना के तहत केंद्र सरकार की इस योजना का मुख्य उद्देश्य रखा गया है बेटियों को आत्मनिर्भर बनाना और बेटियों का जो भविष्य है वो संवारना। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको पता ही है केंद्र सरकार का जो आंदोलन है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ को आगे बढ़ाना इस योजना का लक्ष्य रखा गया है। मोदी सरकार की इस योजना के तहत भारत की 2022 तक तीन करोड़ बेटियों को लाभ पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो 2022 में यानी कि दोस्तों एक साल में तीन करोड़ बेटियों को लाभ पहुंचाने का यहाँ पर लक्ष्य भी रखा गया है। और इस योजना की जो आवश्यक शर्तें है, जैसे दोस्तों आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, यहाँ पर दोस्तों आपकी बेटियां इस आवेदन में इस योजना के तहत लाभ लेने में जो सक्षम है या नहीं है, तो दोस्तों यहाँ पर इस शर्तें भी कुछ बताई गई है। बेटियों को पहले से दो से ज्यादा यहाँ पर योजना का फायदा न मिलता हो और यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर पहले से दो या इससे ज्यादा योजना का लाभ नहीं मिलता हो तो ही दोस्तों आप आवेदन कर सकते हैं। बेटी के माता पिता में से किसी की भी सरकारी नौकरी ना होनी चाहिए। दोस्तों बेटी के जो माता है या फिर पिता है उनके पास कोई भी छोटी मोटी सरकारी नौकरी नहीं होनी चाहिए और बेटी के परिवार में कोई भी चार पहिया वाहन नहीं होना चाहिए। दोस्तों अगर आपके घर में चार पहिया वाहन है तो आप अपनी बेटी का इस योजना के तहत फायदा नहीं ले सकते, आवेदन नहीं करवा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों मोदी सरकार ने यह भी बताया है लाडली लक्ष्मी योजना में लाभ लेने के लिए आवश्यक कागजात। दोस्तों यहाँ पर बिटिया का जन्म प्रमाण पत्र, पिता का आधार कार्ड और साथ ही दोस्तों माता पिता का पहचान पत्र, आय प्रमाण पत्र, राशन कार्ड और किसी भी सरकारी बैंक या पोस्ट ऑफिस में खाता होना चाहिए, खाते की पासबुक, दो पासपोर्ट साइज के फोटो और कैसे दोस्तों करें आप आवेदन। दोस्तों ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स लेने हैं। उसके बाद दोस्तों आपको किस प्रकार से करना होगा आवेदन। तो दोस्तों इस योजना के तहत आवेदन करने के लिए अपने गांव के जन सेवा केंद्र या आंगनवाड़ी केंद्र में जाकर आपको आवेदन करना होगा। जी हाँ दोस्तों, मैंने पहले से ही बता दिया कि आप अपने ही गांव में अपने ही घर रहकर आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों इस योजना के तहत आवेदन करने के लिए अपने गांव के जन सेवा केंद्र या आंगनवाड़ी केंद्र में जाकर आवेदन आप कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर सामुदायिक विकास केंद्र में जाकर आसानी से आवेदन कर सकते हैं। अगर आपके गांव में सामुदायिक विकास केंद्र बना हुआ है तो दोस्तों वहां पर जाकर आप आसानी से आवेदन भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आप इस प्रकार से आवेदन कर सकते हैं। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।